नमस्कार, मैं हूं आपके साथ Prerna Nagwanshi और आप देख रहे हैं swaraj Media Network. हम सब ने onlineshopping तो की ही होगी और जब भी हमारे मन में onlineshopping का ख्याल आता है तो सबसे पहले हमारे मन में Amazon का नाम आता है। onlineshopping के कई फायदे हैं, जैसे कि onlineshopping में हमें बहुत से विकल्प मिलते हैं, जैसे कि हमें बाहर जाकर दस दुकानों के चक्कर काटने की ज़रूरत नहीं पड़ती। हम अपने फ़ोन से और लैपटॉप से ही घर बैठे हज़ारों वैरायटी देख सकते हैं और इन्हीं में से अपनी पसंदीदा वैरायटी चुनकर इसे ऑर्डर करके मंगवा सकते हैं। दूसरा फ़ायदा ये है कि Amazon एक बहुत बड़ा सेलर प्लेटफॉर्म भी है, जहां पर हज़ारों करोड़ों व्यापारी अपने अपने सामान बेचते हैं और ज़्यादा कंपटीशन होने की वजह से इन्हें अपने दाम और मूल्य कम करने पड़ते हैं, लेकिन इसका सीधा-सीधा फ़ायदा ग्राहकों को जाता है और इसीलिए ऐसा कहा जाता है कि onlineshopping कम दामों में भी हो सकती है। onlineshopping करने का तीसरा फ़ायदा ये होता है कि अगर हमें हमारा ऑर्डर किया हुआ सामान पसंद ना आए तो हम इसे बहुत आसानी से वापस करवा सकते हैं। आमतौर में जैसा कि हम जानते हैं, अगर हम किसी मार्केट से मोबाइल फ़ोन खरीदते हैं तो हमें उसे वापस कराने के लिए काफ़ी मेहनत करनी पड़ती है, जो कि लगभग नामुमकिन होता है। लेकिन अगर हम किसी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से मोबाइल फ़ोन मंगवाते हैं तो हमारे पास कुछ दिनों का वक्त होता है, जिसमें अगर हमें उस प्रोडक्ट में कुछ खराबी लगती है तो हम उसे वापस भी करवा सकते हैं। onlineshopping करने का सबसे मुख्य फ़ायदा ये है कि हमें अपने भागदौड़ भरी ज़िंदगी से, अपने बिजी शेड्यूल से अलग से टाइम निकाल के बड़े-बड़े शॉपिंग मॉल्स जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। हम आराम से अपने घर बैठे ही अपने फ़ोन से ऑनलाइन ऑर्डर कर सकते हैं। आप सब तो जानते ही होंगे कि हम ऑनलाइन क्या-क्या चीज़ें ऑर्डर कर सकते हैं, जैसे कि मोबाइल फ़ोन्स, लैपटॉप्स, शूज़, कपड़े और भी बहुत सारी चीज़ें होती है जो हम ऑनलाइन ऑर्डर कर सकते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं आप Amazon से अपना passport भी ऑर्डर कर सकते हैं? जी हाँ, ऐसा ही कुछ हुआ है केरल में रहने वाले एक व्यक्ति के साथ। वायनाड के मिथुन बाबू का ये कहना है कि उन्होंने तीस अक्टूबर को passport का कवर ऑर्डर किया था, लेकिन जब एक नवंबर को उन्हें कोरियर के जरिए एक पैकेट हासिल होता है तो उसे खोलने के बाद उनके होश ही उड़ गए।
पैकेट खोलने के बाद मिथुन बाबू ने ये देखा कि उसमें passport के कवर के साथ-साथ एक passport भी मौजूद है और इतना ही नहीं, ये passport वैलिड भी है। मिथुन का ये भी कहना है कि ये passport त्रिशूर जिले के रहने वाले एक नाबालिग का है। मिथुन बाबू ने ये भी बताया है कि ये passport रिसीव करने के बाद उन्होंने Amazon के कस्टमर केयर से बात करने की बहुत कोशिश की थी। उन्होंने तीन अलग-अलग व्यक्तियों से बात की, वो भी चालीस मिनट तक, लेकिन उन्हें कोई भी संतुष्टिजनक जवाब नहीं मिला कि वो इस passport का क्या करेंगे। बाद में मिथुन बाबू ने अपने दोस्त की एक सलाह को देखते हुए ये passport पुलिस में जमा करवा दिया। Amazon से तत्काल इस बारे में कोई भी प्रतिक्रिया नहीं मिली है, लेकिन ये रोचक घटना सोशल मीडिया में बहुत जमकर वायरल हो रही है। तो चलिए आपको बताते हैं कि Amazon जैसी बड़ी कंपनी से इतनी बड़ी चूक हुई कैसे। इस कहानी की शुरुआत तब हुई जब एक नाबालिग के पिता ने अपने बेटे के passport के लिए एक कवर Amazon से ऑर्डर किया था। Amazon से पार्सल मिलते ही इन्होंने उस कवर के अंदर अपने बेटे का passport डाल दिया। बाद में कवर पसंद ना आने की वजह से उन्होंने इसे रिटर्न करने का सोचा, लेकिन रिटर्न करते वक्त उन्होंने कवर में से अपने बेटे का passport निकालना भूल गए, जिसकी वजह से उस कवर के साथ-साथ उनके बेटे का passport भी वापस हो गया। ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है कि Amazon ने इनका यही वापस किया हुआ passport कवर, जिसमें नाबालिग का passport मौजूद था, उसी को मिथुन बाबू को दे दिया। सत्रह साल के जिस नाबालिग का passport मिथुन बाबू का मिला है, उसकी मां का ये कहना है कि ये सारी गलती उन्हीं की है, उन्हें passport कवर से बच्चे का passport निकाल लेना था। मिथुन बाबू का ये कहना है कि उन्होंने पुलिस के साथ-साथ नाबालिग के माता-पिता को भी इस बात की सूचना दे दी थी और अब नाबालिग को इस passport को हासिल करने के लिए पुलिस स्टेशन में वैलिड डॉक्यूमेंट्स जमा कराने होंगे, जिसके बाद ही उसे ये passport प्राप्त हो पाएगा। इस गलती में केवल Amazon को गलत ठहराना सही नहीं होगा। इस गलती में नाबालिग के माता-पिता भी भागीदार हैं। हालांकि Amazon जैसी बड़ी ई कॉमर्स कंपनी से भी इस तरह की चूक की उम्मीद नहीं की जा सकती कि वो इस प्रोडक्ट को बिना चेक किए किसी का passport किसी और को डिलीवर कर दे। तो कैसी लगी आपको ये खबर, हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। साथ ही अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।